नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, JBT TET की जो परीक्षा आज के दिन हुई थी उसकी आंसर की या फिर हिंदी सेक्शन और जो जीके सेक्शन है उसको हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। हमारे पास दोस्तों क्वेश्चन पेपर बहुत लेट पहुंचा, इसी के चलते हम जो दूसरे सेक्शन आपके बीच में नहीं लेके आ पाए, इसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा आप सब लोगों से। और इन फ्यूचर हम थोड़ा कोशिश करेंगे कि हर एक जो क्वेश्चन अभी जो टेट की परीक्षाएं होने जा रही हैं उनको हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। और यहाँ पर हिंदी सेक्शन को डाल लाने का एक पर्पज़ यही है दोस्तों, क्योंकि H P L T TET की जो परीक्षा है वो कल होने जा रही है और उसको ध्यान में रखते हुए हमने ये थोड़ा सा आपके बीच में इसको रखने की कोशिश की है कि आपको थोड़ा सा आइडिया मिल जाए कि किस तरीके के जो प्रश्न है वो टेट में पूछे जा रहे हैं और कैसे आपको हिंदी से रिलेटेड प्रश्न रखे जाएंगे। और दूसरा आपका जो जीके वाला सेक्शन है वो देखना इसमें ज़रूरी है आप लोगों के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर लिखा है देखिए ओजस्वी का विलोमार्थी, तो विलोम जो शब्द है वो पूछे गए हैं। देखिए ओजस्वी का विलोमार्थी जो शब्द होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर ए सी निस्तेज, तो सी इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। ताजमहल क्या ही सुंदर है, यह कैसा वाक्य है, तो यह होगा आपका विस्मयार्थक वाक्य, विकल्प नंबर सी इसका भी सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए न तीन में न तेरह में, तो इसका अर्थ क्या होता है, किसी भी काम का न होना, विकल्प नंबर डी इसका सही उत्तर होगा। और क्वेश्चन संख्या यहाँ पर 64 है देखिए काठ का उल्लू, तो काठ का उल्लू का मतलब होता है आपका मूर्ख, तो विकल्प नंबर सी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। 65 है देखिए ब्रह्म राक्षस, तो ब्रह्म राक्षस किसकी रचना थी, ये मुक्तिबोध की थी, विकल्प नंबर डी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। देखिए महाभारत, तो महाभारत के रचनाकार या महाभारत का संबंध किससे, वेद व्यास से है, विकल्प नंबर ए इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा, जबकि तुलसीदास रामचरितमानस और वाल्मीकि रामायण। क्वेश्चन संख्या 67 है देखिए शब्द और अर्थ द्वारा वाक्य की शोभा को द्विगुणित करने वाले साधन को क्या कहते हैं, तो शब्द और अर्थ द्वारा वाक्य की जो शोभा को द्विगुणित करते हैं वो कहलाते हैं आपके अलंकार, तो इसका उत्तर होगा आपका विकल्प नंबर डी। 68 का देखिए हिंदू रीति के अनुसार हमारे कुल कितने संस्कार हैं, तो हमारे जो संस्कार हैं देखिए 16 संस्कार, विकल्प नंबर सी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। रीतिकाल में वीर रस के कवि कौन हैं, तो रीतिकाल में जो वीर रस के कवि हैं देखिए ये है भूषण, विकल्प नंबर ए इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। और हमारे पास ये जो आंसर है, जो प्रश्न है देखिए पेपर है ये डी सीरीज का है, तो आप अपने जो सीरीज के साथ इसका मिलान कर लीजिएगा। निम्न में से कौन सी पुस्तक महादेवी वर्मा द्वारा लिखित नहीं है, तो उर्वशी इसका सही उत्तर हो जाएगा, उर्वशी जो है दिनकर ने लिखी है 1961 में, ठीक है। नेक्स्ट देखिए हिंदी वर्णमाला में कुल कितने व्यंजन वर्ण हैं, तो यह है 33, विकल्प नंबर डी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। और इसके अलावा देखिए यहाँ पर कृपया जाएं, यह कैसा वाक्य है, कृपया जाएं, तो यह है आपका आज्ञावाचक वाक्य, विकल्प नंबर सी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए यहाँ पर सरस्वती पत्रिका का संपादन किसने किया था, तो इस प्रश्न में अगर देखा जाए तो राइट आंसर तो बी होगा, लेकिन श्याम सुंदर दास ने भी सरस्वती पत्रिका का संपादन किया था, तो यहाँ पर विकल्प नंबर बी आपको सही आंसर करना है, क्योंकि ज़्यादातर जो महत्वपूर्ण योगदान रहा है वो किसका रहा है, महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का ही रहा है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य, तो ये प्रिय प्रवास है, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की रचना 1914 में लिखी गई थी।
विश्वामित्र की तपस्या किसने भंग की थी? तो ये मेनका होगा, विकल्प नंबर बी इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखिए, यहाँ पर रखा हुआ भाषा कैसी होती है? भाषा होती है आपकी परिवर्तनशील, निरंतर परिवर्तनशील होती है, स्थायी कभी भी नहीं रहती, निश्चित भी नहीं रहती और अपरिवर्तनशील भी नहीं होगा। ग्रियर्सन के अनुसार भारत में कुल कितनी बोलियां हैं? तो ये है 544, ठीक है, 544 इसका क्या होगा, सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, व्यंजन वर्णों की कुल संख्या कितनी है? तो देखिए पहले भी हमने ये वाला प्रश्न देख लिया था, तो वहां पर हमने 33 किया था जो हमारे व्यंजन आते हैं, जिसमें 25 आपके स्पर्श व्यंजन हो जाएंगे, 4 आपके अंतस्थ हो जाएंगे और उसके अलावा ऊष्म आपके 3 व्यंजन होते हैं। लेकिन अगर हम यहाँ पर टोटल यहाँ पर पूछा गया व्यंजनों की कुल संख्या, तो इसमें संयुक्त व्यंजनों को अगर हम लेंगे तो ये हो जाएगी 36, वैसे आपके जो व्यंजन है वो हो जाएंगे 33। तो इसका सही आंसर क्या होना चाहिए? अगर कुल वर्णों की बात करें तो 36 इसका आंसर हो सकता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। यहाँ पर कौन सा प्रश्न है देखिए, शुद्ध शब्द का चयन करने के लिए पूछा गया था कि आपको सही शब्द, और ये शब्द बहुत बार पूछा गया है कि शुद्ध शब्द कौन सा होता है इसमें, तो विकल्प नंबर ए इसका क्या होगा, सही आंसर होगा। स के ऊपर बिंदी आ जाएगी, आगे आपका आधा न और यासी संन्यासी, तो ये आपका क्या होगा, राइट आंसर ए होगा इसका। चलिए अगला प्रश्न है देखिए, शुद्ध शब्द का चयन कीजिए। 80 जो प्रश्न है, प्रश्न संख्या 80 है देखिए, इसका है 80 का है देखिए, शुद्ध शब्द में साहित्यिक, विकल्प नंबर डी इसका क्या आ जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। ह में छोटी और त में भी पीछे से जो मात्रा लगेगी य के ऊपर, ठीक है, साहित्यिक या सही हो जाएगा। गृह बनाकर रहने वाले को क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं गृहस्थ, तो विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है देखिए 82, उसका अंबर फट गया में अंबर क्या है? तो उसका अंबर मतलब कपड़ा, विकल्प नंबर बी इसमें सही उत्तर होना चाहिए। नेक्स्ट है देखिए अ plus E is equal to, तो इसमें क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा ए। जैसे आप देखते हैं राम जमा ईश रामेश, ठीक है, देव जमा ईश देवेश, तो इस तरीके से इसका ए हो जाना था। नेक्स्ट देखिए कभी का संधि विच्छेद क्या होगा? तो कब प्लस ही इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। 84 का सी उत्तर सही होगा। नेक्स्ट देखिए जिसका किस सर्वनाम का यौगिक रूप है, तो ये होगा आपका विकल्प नंबर सी जो से, ठीक है। सुंदर विशेषण का रूप स्त्रीलिंग में होगा, तो ये होगा आपका इसमें से कोई नहीं, क्योंकि सुंदर से विशेषण जो बनेगा सुंदरता, ठीक है, सुंदर से सुंदरता उसकी विशेषता है। पवित्रता से विशेषण क्या बनेगा? तो पवित्रता से बनेगा आपका पवित्र, विकल्प नंबर ए पवित्र। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, भविष्यकाल से किस समय का बोध होता है? तो आने वाले समय का जो बोध होता है भविष्य काल से। इंदिरा जी एक बार पटना आई थी, मैं जी कौन सा निपात है? तो निपात आदरबोधक है इसमें, और निपातों की जो संख्या है वो 9 है, ये भी आपको याद रखना है।
अपढ़ का शाब्दिक अर्थ क्या है? जो पढ़ा न गया हो उसको कहते हैं अपढ़। तो ये था हिंदी वाला सेक्शन दोस्तों। अब जीके एंड ईडब्ल्यूएस और एसएसटी इसके बारे में हम थोड़ा देखते हैं, जो सेक्शन पाँच था। तो नेपोलियन का संबंध किस देश से था? तो ये फ्रांस से थे। विकल्प नंबर ए इसका क्या होगा? सही आंसर होगा। इसके अलावा देखिए किस वर्ष स्वेज नहर व्यापार के लिए खोल दी गई थी? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए 122 का विकल्प नंबर बी 1869 में इसको खोल दिया गया था। केंद्रीय अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो जो केंद्रीय अनुसंधान संस्थान है देखिए ये हो, ये होगा आपका विकल्प नंबर इसमें 123 का देखिए क्या होगा, इसका विकल्प नंबर सी हो जाएगा कसौली। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है देखिए यहाँ पर 124 स्वामी विवेकानंद मेडिकल कॉलेज कहाँ स्थित है? तो स्वामी विवेकानंद मेडिकल कॉलेज जो है आपका देखिए ये पालमपुर में है, विकल्प नंबर डी इसका सही आंसर होगा। केसर उत्पादन से जुड़ा भारत का राज्य कौन सा है? तो केसर उत्पादन से आपका जम्मू एंड कश्मीर होगा, 125 का विकल्प नंबर सी सही आंसर है। लोकसभा स्पीकर का क्या नाम है? तो ये है ओम बिरला, विकल्प नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए केंद्रीय वित्त मंत्री कौन है? निर्मला सीतारमण जी। हालांकि अभी हमारा जो मंत्रिमंडल है वो थोड़ा सा इधर उधर हुआ है, लेकिन केंद्रीय वित्त मंत्री ये प्रश्न भी पहले का ही पूछा गया है, तो निर्मला सीतारमण इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है देखिए खेल प्रशिक्षण में उत्कृष्टता के लिए दिया जाने वाला कौन सा पुरस्कार है? तो द्रोणाचार्य पुरस्कार होगा इसमें, विकल्प नंबर डी। उसके बाद एक सौ उनतीसवां प्रश्न देखिए, नारी या जो मादा भ्रूण हत्या को मद्देनजर रखते हुए 2015 में सरकार द्वारा प्रवर्तित कार्यक्रम निम्न में से कौन सा है? तो यह है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, विकल्प नंबर सी इसमें राइट आंसर होगा। चलिए इसके बाद है देखिए भारत में सबसे अधिक चीनी मिलों वाला राज्य कौन सा है? तो यह है उत्तर प्रदेश, चीनी का कटोरा भी इसको कहा जाता है। अगस्टा वेस्टलैंड सौदा किस से संबंधित था? तो ये है आपका देखिए विकल्प नंबर इकतीस का क्या हो जाएगा, इकतीस का विकल्प नंबर सी हो जाएगा, हेलीकॉप्टर से, अगस्टा वेस्टलैंड। श्रीहरिकोटा स्थित कहाँ पर है? तो ये आंध्र प्रदेश में है श्रीहरिकोटा, विकल्प नंबर सी बत्तीस का। एक सौ तैंतीसवां प्रश्न है देखिए कोरोना वायरस चीन के किस शहर से था? तो ये हम सब लोग जानते हैं वुहान, विकल्प नंबर बीस का सही उत्तर होगा। और हिमाचल प्रदेश में राज्यसभा की कितनी सीटें हैं? तो राज्यसभा की तीन सीटें हैं, विकल्प नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अमेजन वर्षा वन कहाँ स्थित हैं? तो अमेजन, ठीक है, अमेजन कहाँ पर है देखिए एक सौ पैंतीसवें का विकल्प नंबर सी दक्षिण अमेरिका में, ये सही अंतर आंसर हो जाएगा। इनको फेफड़े भी कहा जाता है ना। निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ नहीं है? तो इनमें से जो पदार्थ नहीं है देखिए वो ठंड का महसूस करना है, इसको हम महसूस कर सकते हैं, लेकिन वायु, धूल और आर्द्रता ये आपके क्या है पदार्थ हैं। चलिए टेन डिग्री से ये है देखिए इसका ताप किसके बराबर होता है, ये आपका विकल्प नंबर कितना होगा इसमें टू एटी थ्री के, ठीक है। प्रश्न संख्या एक सौ अठतीस है देखिए निम्नलिखित में से कौन सा धातु नहीं है? तो इनमें से धातु नहीं है जी देखिए यह विकल्प नंबर ए कॉपर, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। एक सौ उनतालीसवां देखिए निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक नहीं है? तो यौगिक जो नहीं है देखिए एक सौ उनतालीसवां जो प्रश्न है इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर ए मार्बल। मार्बल क्या है इसका नहीं होगा। नेक्स्ट है देखिए एक सौ अठतीसवें प्रश्न में हमने देखा था निम्नलिखित में से कौन सी धातु नहीं है, तो इसमें आएगा आपका विकल्प नंबर सी, सीसा, ये होगा सही आंसर इसका। नेक्स्ट एक सौ उनतालीसवां हमने कर लिया। एक सौ जो चालीसवां प्रश्न है देखिए, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पर पानी की अवस्था क्या होती है, तो ये है आपका देखिए विकल्प नंबर एक सौ जो चालीसवां है इसका विकल्प नंबर डी सही आंसर होगा, द्रव और वाष्प। पदार्थ की अभाज्यता किसके द्वारा प्रस्तावित की गई है, तो पदार्थ की जो अभाज्यता प्रस्तावित की गई है देखिए ये विकल्प नंबर बी होगा इसका राइट आंसर, एक सौ बयालीस का डी, आइंस्टाइन, पदार्थ की अभाज्यता। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, इसके अलावा एक सौ बयालीसवां है, फेरिक सल्फेट का सही सूत्र क्या होगा। तो देखिए फेरिक सल्फेट का जो सही सूत्र है एक सौ बयालीसवें प्रश्न का उत्तर होगा विकल्प number D, F E two S O four three, ठीक है, ये इसका सही उत्तर होगा। कैल्शियम कार्बोनेट में कैल्शियम की प्रतिशतता है, तो ये कितनी प्रतिशतता है देखिए इसमें 143 का जो सही आंसर होगा 40, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। 144 देखिए किस माध्यम में ध्वनि तेज चलती है, तो जो ध्वनि तेज चलती है देखिए आपका उसका जो सही आंसर होगा विकल्प नंबर ए ठोस में। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं। अगला प्रश्न है देखिए यहाँ पर एक प्रकाश वर्ष किसके बराबर होता है, तो इसका जो सही आंसर होगा यहाँ पर वो हो जाएगा आपका विकल्प नंबर ए। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, कंद फसलों का स्रोत क्या है, तो इसमें जो स्रोत है देखिए इसका कंद फसलों का वो कौन सा है, एक सौ छियालीसवें जो प्रश्न का उत्तर होगा स्टार्च, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। पहला सिंथेटिक रेशा, तो ये है आपका नायलॉन, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, सबसे हल्की धातु लिथियम, तो इसका जो सही आंसर है विकल्प नंबर बी लिथियम। नेक्स्ट और इसके अलावा अगला जो प्रश्न है, मोमबत्ती की आग में पूरा दहन कहाँ होता है, तो इसका जो सही उत्तर होगा बाहरी क्षेत्र, एक सौ उनचास का विकल्प नंबर सी। और आखिरी जो हमारा प्रश्न है देखिए, इसमें से निम्नलिखित में से किस ईंधन की सबसे अधिक कैलोरीफिक मूल्य समझी जाती है, तो इसका जो सही उत्तर होगा आपका हाइड्रोजन, विकल्प नंबर डी। तो ये थे 150 तक के प्रश्न जिसमें हमने हिंदी और जो जीके वाला सेक्शन है उसको कोशिश की थी करने की। अगर इन प्रश्नों में कुछ एक त्रुटि रह गई हो या कुछ एक डाउट्स हो तो आप दोस्तों कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, ताकि हमारे हर एक स्टूडेंट्स तक जो है अच्छे से जानकारी मिल सके। और खासकर एल टी टेट वालों के लिए ये प्रश्न देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उनको आगे जो परीक्षा उनकी होने जा रही है। और हिंदी से रिलेटेड यहाँ देखिए सामान्य से जो कॉमन से प्रश्न रखे गए हैं वही हैं, चाहे जीके की बात करें तो वो भी कॉमन कॉमन से प्रश्न ही इसमें रखे गए हैं जनरल अवेयरनेस के। तो ये थे आज के प्रश्न। अगर इसमें कुछ डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। फिलहाल अभी के लिए इतना ही, जल्द मुलाकात होगी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।